Hello everyone, welcome back to the channel. So यहाँ पर आज हम Books and authors देखने वाले हैं 2023 में जनवरी से जून तक के सारे कवर करेंगे। शुरू करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। Who has won International Booker Prize 2023? ये जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ है ये मिला है जॉर्जी गोस्पोडिनोव को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। लास्ट ईयर का हम लोग को पता है गीतांजलि श्री को मिला था, भारत की है वो, टॉम्ब ऑफ सैंड जो उनकी नॉवल है उसके लिए मिला था, है ना। इस साल का मिला है जॉर्जी गोस्पोदिनोव को, बुल्गारिया से बिलोंग करते हैं और इनकी नॉवल जो है टाइम शेल्टर, इसके लिए इनको दिया गया है और इस नॉवल को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है एंजेला रॉडल के द्वारा। Who is the author of the book Collective Spirit Concrete Action? इस बुक के ऑथर कौन है? आंसर होगा Shashi Shekhar. Option number A यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंटेड पीएम मोदीज़ मन की बात प्रोग्राम, इस बुक में डॉक्यूमेंट किया गया है। हमारे प्रधानमंत्री की मन की बात जो होती है उसको डॉक्यूमेंट किया गया है। ठीक है। Who is the author of the book Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills? ये हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के ऊपर लिखी गई बुक है और इसको कस्तूरी रे के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। और द्रौपदी मुर्मू 15th president हैं हमारी और पहली ट्राइबल प्रेसिडेंट हैं। और कौन सी ट्राइब से बिलोंग करती हैं? संथाली ट्राइब से। ठीक है। Who wrote a new book title the Golden Years? The Golden Years book Ruskin Bond के द्वारा लिखी गई है। आप इसका बुक कवर भी देख रहे होंगे। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। Who is the author of the book Smoke and Ashes? Smoke and Ashes ये बुक अमिताभ घोष ने लिखी है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाता है। Who is the author of Made in India 75 years of business and enterprise? ये बुक जो है अमिताभ कांत के द्वारा लिखी गई है, फॉर्मर CEO of NITI Aayog, और फिलहाल ये G20 Sherpa हैं। ठीक है, तो इनके द्वारा लिखी गई है Made in India 75 years of business and enterprise. यहाँ पर कुछ अदर बुक्स देखें तो गांधी सियासत और सांप्रदायिकता, इस बुक को लिखा है पीयूष बबाले ने। Sachin at 50 celebrating a maestro, ये लिखी है बुक बोरिया मजुमदार ने। क्रॉस कोर्ट बुक जो है ऑटोबायोग्राफी है टेनिस लेजेंड जयदीप मुखर्जी की। ठीक है, अगला देखें सौराष्ट्र तमिल संगम प्रशस्ति, इस बुक को ऑथर किया है सोमनाथ संस्कृत यूनिवर्सिटी ने और इसे रिवील किया पीएम मोदी ने। My life as a comrade K K Shailaja की बुक है। The Indian Metropolis deconstructing India's urban spaces Varun Gandhi के द्वारा लिखी गई है। Supreme Court on commercial arbitration ये बुक लिखी है डॉक्टर मनोज कुमार ने। फिर नेक्स्ट बुक है Guts Amidst Bloodbath the Anshuman Gaekwad narrative, इस बुक के ऑथर हैं आदित्य भूषण, ये भी याद रखिएगा।
Who is the author of the book Mundaka Upanishad the gateway of eternity? ये जो बुक है इसको लिखा है डॉक्टर करण सिंह ने, फॉर्मर MP हैं ये, और इस बुक को इनके द्वारा लिखा गया है जिसे रिलीज़ किया है जगदीप धनखड़ हमारे वाइस प्रेसिडेंट ने। यहाँ पर आप इनको देख भी रहे हैं, mister Jagdeep Dhankhar. Who has been awarded with 32nd Vyas Samman award? 32वां Vyas Samman award ये किसे मिला है? तो आंसर होगा ज्ञान चतुर्वेदी। और इनकी जो बुक है पागल खाना, इसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है, 32nd Vyas Samman award. ठीक है, लास्ट टाइम का, लास्ट ईयर का हम देखें वो किसको मिला था? डॉक्टर असगर वजाहत को मिला था, महाबली इनकी बुक के लिए। व्यास सम्मान अवार्ड जैसे हम देख ही रहे हैं बुक्स के लिए दिया जा रहा है, तो एक लिटरेरी अवार्ड है और के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ये दिया जाता है। Who is the author of Bipin the man behind the uniform? इस बुक को लिखा है रचना बिष्ट रावत ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। जनरल बिपिन रावत के लाइफ के ऊपर ये बुक लिखी गई है। कौन थे हमारे पहले CDS, chief of defence staff थे, और अभी फ़िलहाल कौन है? जनरल अनिल चौहान जो हैं हमारे सेकंड CDS और करंट CDS हैं। Who is the author of the book Ambedkar a life? ये बुक लिखी है शशि थरूर ने, तो ऑप्शन नंबर सी अगेन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Who is the author of the book Jadunama? Jadunama book जो है इसको लिखा है अरविंद मंडलोई ने। और यहाँ आप कवर में भी देख रहे हैं ये कौन है? जावेद अख्तर हैं। तो इन्हीं के ऊपर ये बुक लिखी गई है। लिरिसिस्ट हैं जावेद अख्तर और इनके ऊपर, इन्हीं के बारे में जादूनामा बुक इसको लिखा है अरविंद मंडलोई ने। Who is the author of the book Revolutionaries the other story of how India won its freedom? इस बुक के ऑथर कौन है? ये हैं संजीव सान्याल और इसे होम मिनिस्टर अमित शाह ने रिलीज़ किया है। अगली बुक की बात करें तो है India's knowledge supremacy the new dawn. इस बुक के ऑथर हैं doctor Ashwin Fernandes. Option number A यहाँ पर करेक्ट है और इसे रिलीज़ किया है धर्मेंद्र प्रधान ने, जो कि हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं। Who is the author of Nepali novel Phulange या फिर फूलंगे? ये जो नॉवल है इसके ऑथर हैं Lekhnath Chhetri. Option number A यहाँ पर ठीक है। फूलंगे एक नेपाली नॉवल है जिसके ऑथर हमने देखी लिए लेखनाथ छेत्री हैं। दार्जिलिंग बेस्ड राइटर हैं ये और इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन जो है वो भी अवेलेबल है जिसका नाम है fruits of the barren tree. इसे ट्रांसलेट किया है अनुराग बसनेट ने। Who is the author of the book India's vaccine growth story? इस बुक के ऑथर हैं सज्जन सिंह यादव। तो ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट हो जाता है। ये इस बुक का पूरा नाम एक बार देख लीजिए, India's vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri, Sajjan Singh Yadav के द्वारा लिखी गई है और डॉक्टर मनसुख मंडाविया जो कि हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं इनके द्वारा इस बुक को रिलीज़ किया गया है।
अब यहाँ पर थोड़ी सी लिस्ट देख लेते हैं। तो Basu Chatterjee and middle of the road cinema, इस बुक के ऑथर हैं अनिरुद्ध भट्टाचार्य। फिर नेक्स्ट बुक है why can't elephants be read, Vani Tripathi Tikoo के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। वॉर एंड वुमेन, ये बुक के ऑथर जो हैं वो कौन है? डॉक्टर M.A. Hasan हैं। Courting India, England, Mughal India and the origins of empire, इस बुक को नंदिनी दास के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट देखिए the book of Bihari literature, Abhay Kumar के द्वारा लिखी गई है। वॉर एंड वुमेन ये तो हमने देख ही लिया है। As good as my word, a memoir, ये KM Chandrashekhar के द्वारा लिखी गई है। India's struggle for independence, Gandhian era, important book है, P Jothimani के द्वारा इसको लिखा गया है। नेक्स्ट है snake in the Ganga, breaking India 2.0, ये बुक के ऑथर्स की बात करें राजीव मल्होत्रा और विजय विश्वनाथन हैं। A matter of heart, education in India, इसके ऑथर हैं अनुराग बेहर। नेक्स्ट बुक है छत्रपति शिवाजी महाराज, इलस्ट्रेटेड है और इसको श्रीमंत कोकाटे के द्वारा लिखा गया है। इनकी पहली इंग्लिश की बुक है ये, ठीक है। श्रीमंत कोकाटे जो हैं मराठी राइटर हैं एक, और इनकी पहली इंग्लिश में बुक है छत्रपति शिवाजी महाराज, ठीक है। नेक्स्ट है आज़ाद। आज़ाद जो है गुलाम नबी आज़ाद, जो कि फॉर्मर CM रह चुके हैं जम्मू कश्मीर के, इनकी ऑटोबायोग्राफी है आज़ाद, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं the poverty of political economics, इस बुक के ऑथर हैं British economist Meghnad Desai. The best of Satyajit Ray, इसे पब्लिश किया है पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया के द्वारा पब्लिश किया गया है। Modi shaping a global order in flux, इस बुक को लॉन्च किया है JP Nadda ने, बीजेपी के नेशनल प्रेसिडेंट हैं ये। उसके बाद नेक्स्ट बात करें breaking barriers, the story of a Dalit chief secretary, Kaki Madhav Rao के द्वारा लिखी गई है book. Chief minister's diary number 1 Ranjan Gogoi के द्वारा रिलीज़ की गई है, जो कि हमारे फॉर्मर CJI हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। Roller coaster and affair with banking Tamal Bandyopadhyay के द्वारा लिखी गई है। जान साक्षी, ये जो है ऑटोबायोग्राफी है प्रोफेसर के के अब्दुल गफ्फार की, जो कि एक टेक्नो एजुकेशनलिस्ट हैं और इसे MS Dhoni के द्वारा रिलीज़ किया गया है। नेक्स्ट देखें स्पेयर, एक मेमोयर है, किसके द्वारा? प्रिंस हैरी के द्वारा लिखा गया है, ब्रिटिश रॉयल मेंबर हैं इनके, ये आप यहाँ भी देख रहे हैं इसका book cover. Braving a viral storm, India's COVID-19 vaccine story, इसके ऑथर हैं आशीष चंदोरकर और Suraj Sudhir. Come let's run, MA Subramaniam के द्वारा लिखी गई है, तमिलनाडु के हेल्थ मिनिस्टर हैं ये।
और नेक्स्ट बुक है coaching beyond my days with the Indian cricket team, ये आर कौशिक और आर श्रीधर के द्वारा लिखी गई है और ये बुक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है आपको। फिर नेक्स्ट है India the mother of democracy, इसे रिलीज़ किया है धर्मेंद्र प्रधान ने जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, और पब्लिश किया है Indian Council of Historical Research ने। ठीक है, फिर है next book super infinite the transformations of John Donne, इसके ऑथर हैं कैथरीन रंडेल और ये जो बुक है इसने UK non fiction book prize जीता है। Brave hearts of Bharat vignettes from Indian history, Vikram Sampath के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। नेक्स्ट है miracles of face yoga, Mansi Gulati के द्वारा लिखी गई है। The light we carry Michelle Obama की बुक है। Fit and any age a practitioner's guide, air marshal PV Iyer की ये बुक है। फिर the Indian navy at 75, ये बुक के ऑथर हैं रंजीत राय और अरित्रा बनर्जी। नेक्स्ट बुक है गांधी सियासत और सांप्रदायिकता, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है, याद रखनी है। पीयूष बबाले के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। और नेक्स्ट बुक है fox in the road my days at RBI and beyond, C Rangarajan इनके द्वारा लिखी गई और ये बुक भी आपको अच्छे से याद रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे 2022 के कुछ बुक्स और ऑथर्स जो इम्पोर्टेंट रहे हैं, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में हमने देखे हैं, उनको रिवाइज़ कर लेते हैं।
Who has won 2022 Booker Prize? 2022 का बुकर पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जीता है शेहान करुणातिलका ने। और इसके बारे में डिटेल थोड़ी सी देख लेते हैं। तो 2022 का बुकर पुरस्कार हमने देखा, नाम इनका शेहान करुणातिलका, ये श्रीलंकन ऑथर हैं। इनकी नॉवल कौन सी है जिसके लिए इन्हें ये पुरस्कार मिला है? तो ये नॉवल है the seven moons of Maali Almeida. 2021 में ये जो बुकर प्राइज़ है डेमन गैलगट को मिला था the promise के लिए। बुकर प्राइज़ जो है ये एक लिटरेरी प्राइज़ है, दिया जाता है बेस्ट नॉवल के लिए। पहले विनर कौन थे? 1969 में पहले विनर थे इसके PH Newby. Next question है who has been awarded with the 32nd Bihari Puraskar? 32वां बिहारी पुरस्कार इससे सम्मानित किया गया माधव हरा को। यहाँ डिटेल देख लेते हैं। तो हमने देख लिया किसको दिया गया है, किस बुक के लिए दिया गया है। पचरंग चोला पहाड़ सखीरी, ये जो बुक है इसके लिए ये इन्हें दिया गया है बिहारी पुरस्कार 32nd है। बिहारी पुरस्कार जो है ये भी एक लिटरेरी अवार्ड है, आपने बुक से यहाँ पहचान ही लिया होगा। इसकी शुरुआत 1991 में हुई थी और ये दिया जाता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। लास्ट ईयर की अगर बात करें 31st Bihari पुरस्कार दिया गया था मधु कंकड़िया को। Who has been awarded with 31st Vyas Samman award? Vyas Samman award ये मिला है डॉक्टर असगर वजाहत को और ये जो अवार्ड है 31st ये 2021 के लिए अभी तक दिया गया है।
Given to doctor Asghar Wajahat for his book Mahabali. Vyas Samman award की बात करें तो ये भी एक लिटरेरी अवार्ड है, साहित्यिक पुरस्कार, और ये भी के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। Who is the author of the book how to prevent the next pandemic? इस बुक के ऑथर हैं बिल गेट्स। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, which novel has won International Booker Prize 2022? तो आप यहाँ पिक्चर में देखकर समझ गए होंगे, पूरे साल ये बहुत न्यूज़ में रही हैं। टॉम्ब ऑफ सैंड जो बुक है गीतांजलि श्री की, इसे मिला है इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ 2022 का। रेत समाधि हिंदी वर्जन इसका है जो कि गीतांजलि श्री ने लिखा है, इसे हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है डेजी रॉकवेल ने। टॉम्ब ऑफ सैंड जो है ये पहला हिंदी नॉवल है जिसने इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ जीता है। लास्ट ईयर किसने जीता था? 2021 के विनर की बात करें तो ये है डेविड डायोप, इनकी बुक थी at night all blood is black. अभी यहाँ पर कुछ और बुक्स और ऑथर्स की बात करते हैं तो लता सुरगाथा <laughs> लता सुरगाथा इसके ऑथर हैं यतीन्द्र मिश्रा। इंग्लिश वर्जन इसका है Lata a life in music, ये 2023 में लॉन्च होने वाली है इसकी इंग्लिश वर्जन, ठीक है। हिंदी वर्जन लता सुरगाथा यतीन्द्र मिश्रा के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है Modi at 20 dreams meet delivery, ये जो है लॉन्च की गई है हमारे external affairs minister S Jaishankar के द्वारा, कहाँ पर? न्यूजीलैंड में। बुक का नाम क्या है? Modi at 20 dreams meet delivery. उसके बाद नेक्स्ट बुक है pandemic disruptions and Odisha's lesson in governance, doctor Amar Patnaik के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक है Delhi university celebrating 100 glorious years, इसके ऑथर हैं हरदीप सिंह पुरी जो कि minister of petroleum and natural gas and ministry of housing and urban affairs हैं। उसके बाद नेक्स्ट बुक है न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया, रेने नबा के द्वारा बुक लिखी गई है, एक फ्रेंच ऑथर हैं, nuclearisation of Asia. Next book है विनिंग the inner battle, इसके ऑथर हैं शेन वॉटसन, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं, इनके द्वारा लिखी गई है winning the inner battle. Next book की बात करें E K Janaki Ammal life and scientific contributions, इसके ऑथर हैं निर्मला जेम्स। नेक्स्ट आते हैं the world family history, इसके ऑथर कौन हैं? साइमन सेबाग हैं जो कि ब्रिटिश हिस्टोरियन हैं। Nalanda until we meet again, इसके ऑथर हैं गौतम बोरा। उसके बाद नेक्स्ट है the Corbett papers, ये जो बुक है लिखी गई है, लिखी नहीं गई, एडिट की गई है by Akshay Shah and Stephen Alter. From dependence to self reliance, ये जो बुक है इसके ऑथर हैं doctor Bimal Jalan, from dependence to self reliance. 2022 valley of words book award, ये जो है टैगोर एंड गांधी बुक को दिया गया है और कौन सी कैटेगरी में? तो इंग्लिश नॉन फिक्शन कैटेगरी में। इसके ऑथर हैं
Rudrangshu Mukherjee. Next question है, first Hindi version of MBBS course books has been launched in which state? तो MBBS course book का हिंदी वर्जन पहला ये मध्य प्रदेश में लॉन्च किया गया है और अमित शाह जो हमारे होम मिनिस्टर हैं उनके द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। Who is the author of the book a confused mind story? तो इस बुक के ऑथर हैं Sahil Seth. Who is the author of the book the philosophy of modern song? ये जो बुक है बॉब डायलन के द्वारा लिखी गई है और ये एक अमेरिकन सिंगर और सॉन्ग राइटर हैं और इनकी बुक का नाम क्या है? The philosophy of modern song. Who is the author of the hero of Tiger Hills? The hero of Tiger Hills इसके ऑथर हैं Yogendra Singh Yadav. Who is the author of the book the struggle for police reforms in India? Book का नाम है the struggle for police reforms in India. ये बुक लिखी है प्रकाश सिंह ने और इसे इसका किसने रिलीज़ किसने की थी? ये जो पिक्चर में आपको दिख रहे हैं वेंकैया नायडू, हमारे former vice president. Who is the author of the book Birsa Munda Janjatiya Nayak? इस बुक के ऑथर हैं आलोक चक्रवाल और रिलीज़ ये बुक की है एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने। बाकी बुक्स देखते हैं। Indian banking in retrospect 75 years of independence, इस बुक के ऑथर हैं डॉक्टर आशुतोष रराविकर। नेक्स्ट है बीबी my story, ये ऑटोबायोग्राफी है बेंजामिन नेतन्याहू की, जो कि इसराइल के फॉर्मर पीएम हैं। साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार, ये बुक डॉक्टर कालू भाई ने लिखी है। Divorce and democracy a history of personal law in post independence India, ये बुक जो है सौम्या सक्सेना के द्वारा लिखी गई है। उसके बाद नेक्स्ट है forging metal Nripendra Rao and the penner story, इस बुक के ऑथर हैं पवन सी लाल। क्रिम्सन स्प्रिंग, इसके ऑथर हैं नवतेज सरना। ये रिसेंट में नहीं लिखी गई है, लेकिन ये जो बुक है इसे लॉन्ग लिस्ट किया गया है for 2022 JCB prize for literature. उसके बाद नेक्स्ट बुक है will power, ये जो है ऑथर की गई है by former Indian women hockey coach जिनका नाम है जॉर्ड मैरिने। उसके बाद है रजनीज मंत्रा, ये जो बुक है पीसी बाल सुब्रमण्यम के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट बुक का नाम है अंबेडकर एंड मोदी, ये रिलीज़ की है फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने। मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियाँ, ये बुक के ऑथर हैं जीवेश नंदन और ये बुक रिलीज़ की है मनोज वाजपेयी ने। सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, ये जो बुक है ये टैगलाइन भी है हमारी अभी गवर्नमेंट की, और इसके अलावा ये जो बुक है ये रिलीज़ की गई है वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू के द्वारा। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जीवन दर्शन और समसामयिकता, ये बुक रिलीज़ की है जगदीप धनखड़ ने, जो कि हमारे
धनखड़ ने, जो कि हमारे इस समय वाइस प्रेसिडेंट हैं। उसके बाद नेक्स्ट है उड़ीसा सीएम नवीन पटनायक, इन्होंने एक बुक रिलीज़ की है, इसका नाम है लॉकडाउन लिरिक्स। इसके ऑथर कौन है? संजुक्ता दास। नेक्स्ट बुक है a new India selected writings 2014 to 2019। ये लॉन्च की है एम वेंकैया नायडू ने, जो कि हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं। और ये जो है ना, ये बुक है a new India selected writings, ये कंपाइलेशन है सिलेक्टेड आर्टिकल्स का अरुण जेटली के। ठीक है। India's economy from Nehru to Modi a brief history, इसके ऑथर हैं पुलाप्रे बालाकृष्णन। नेक्स्ट बुक है free fall my experiments with living, Mallika Sarabhai के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक की बात करें तो mind master winning lessons from a champion's life, इसके माइंड मास्टर का नाम आता है तो कौन है? विश्वनाथन आनंद, इंडिया के पहले चेस ग्रैंड मास्टर हैं, इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट है Dilip Kumar in the shadow of a legend, Faisal Farooqui के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक है beyond the misty veil temple tales of Uttarakhand, ये आराधना जोहरी के द्वारा लिखी गई एक बुक है और इसे रिलीज़ किया है पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के सीएम ने। नेक्स्ट बुक है Gautam Adani the man who changed India, RN Bhaskar के द्वारा लिखी गई एक बुक है। अष्टांग योग, ये बुक डॉक्टर सोनू फोगाट के द्वारा लिखी गई है। और business of sports the winning formula for success, Vineet Karnik के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक है हमारी a little book of India, Ruskin Bond के द्वारा ये ऑथर की गई है। उसके बाद है भारतीय संविधान अनकही कहानी, इसके ऑथर हैं राम बहादुर राय और पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा ये बुक रिलीज़ की गई है। नेक्स्ट बुक है women's prize for fiction 2022 winners कौन रहे हैं इसके लिए? Ruth Ozeki for her novel the book of form and emptiness. तो ये याद रखिएगा, the book of form and emptiness, इसके लिए रूथ ओजेकी को 2022 का विमेंस प्राइज फॉर फिक्शन दिया गया है। नेक्स्ट बुक है the boy who wrote a constitution, Rajesh Talwar के द्वारा ये बुक लिखी गई है। डिकोडिंग इंडियन बाबू डोम, अश्विनी श्रीवास्तव की बुक है। नेक्स्ट है unfilled barrels India's oil story, Richa Mishra के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक है here your self, इसके ऑथर हैं Prem Rawat. The climate book के ऑथर हैं ग्रेटा थनबर्ग, जो कि एक क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं। Soli Sorabjee life and times and authorised biography, इसके ऑथर हैं अभिनव चंद्रचूड़। नेक्स्ट बुक है glimpses of a pioneer's life journey, doctor VL Dutt के द्वारा ये बुक लिखी गई है। Rest assured and autobiography GR Vishwanath और आर कौशिक के द्वारा लिखी गई है। On board my years in BCCI, इसके ऑथर हैं रत्नाकर शेट्टी।
उंगलिल ओरुवन, इसका मतलब होता है वन अमंग you, Tamil में ये बोलते हैं इसको। और इसके ऑथर कौन है? ये ऑटोबायोग्राफी है तमिलनाडु के सीएम की, जो कि है MK Stalin. Next book का नाम है उड़ान एक मजदूर बच्चे की, इसके ऑथर है Mithilesh Tiwari. Golden boy Neeraj Chopra, Navdeep Singh Gill के द्वारा लिखी गई है। इंडियाज़ वुमेन अनसंग हीरोज़, ये जो है बुक ये प्रिपेयर की गई है by Ministry of Culture. Bose the untold story of an inconvenient nationalist, Chandrachud Ghosh के द्वारा ये बुक लिखी गई है। Ratan N Tata the authorised biography doctor Thomas Mathew के द्वारा लिखी गई एक बुक है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं Gandhi and the Champaran Satyagraha selected readings इसमें है। तो ये बुक जो है एडिट की गई है by Suranjan Das. The McMahon Line a century of discord, इसके ऑथर हैं J J Singh. Adventures in reading, इसके ऑथर हैं रस्किन बॉन्ड। नेक्स्ट बुक है इंडो पाक वॉर 1971, इसके ऑथर हैं Jagjit Singh and Shailendra Mohan. Next book है the struggle for police reforms in India, Prakash Singh की बुक है, ये I think पहले भी आ चुका है। फियरलेस गवर्नेंस किरण बेदी के द्वारा लिखी गई है। A place called home Preeti Shenoy की बुक है। The class of 2006 Akash Kansal के द्वारा लिखी गई है। The millennial योगी, ये दीपम चैटर्जी की बुक है। उसके बाद नेक्स्ट बुक है listen to your heart the London adventure, Ruskin Bond के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक का नाम है India story an epic journey of democracy and development, Bimal Jalan के द्वारा ये बुक लिखी गई है। अ नेशन टू प्रोटेक्ट, इसके ऑथर हैं Priyam Gandhi Modi. Leader politician citizens, ये बुक के ऑथर हैं Rashid Kidwai. Queen of fire, ये रानी लक्ष्मीबाई के जीवन पर ये बुक लिखी गई है, क्वीन ऑफ फायर, इसके ऑथर हैं Devika Rangachari. The Midway battle Modi's roller coaster second term, Gautam Chintamani के द्वारा ये बुक लिखी गई है। उसके बाद नेक्स्ट है dignity in a digital age, इसके ऑथर हैं R.O. Khanna या Ro Khanna. Gandhi's assassin the making of Nathuram Godse and his idea of India, ये बुक के ऑथर हैं Dhirendra Jha. Indomitable a working women's notes on work life and leadership, इसके ऑथर हैं Arundhati Bhattacharya. Not just a night watchman, इसके ऑथर हैं Vinod Rai. The $10 trillion dream, इस बुक के ऑथर हैं Subhash Chandra Garg. The living mountain a fable of our times, Amitabh Ghosh के द्वारा ये बुक लिखी गई है। उसके बाद नेक्स्ट बुक है पब्लिक सर्विस एथिक्स, प्रभात कुमार के द्वारा लिखी गई है। लाल सलाम अ नॉवल, स्मृति ईरानी की बुक है। और ममता बियॉन्ड 2021 जयंत घोषाल के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक पर आते हैं sunrise over Ayodhya nationhood in our times, Salman Khurshid इसके ऑथर हैं।
नेक्स्ट है 1971 Charge of Gorkhas and other stories, Rachna Bisht Rawat के द्वारा ये बुक लिखी गई है। The cinema of Satyajit Ray, Bhaskar Chattopadhyay इसके ऑथर हैं। नेक्स्ट है the monk who transformed Uttar Pradesh, ये योगी आदित्यनाथ के ऊपर लिखी गई है शांतनु गुप्ता के द्वारा। The Modi gambit decoding Modi 2.0 Sanju Verma के द्वारा लिखी गई है। प्राइड प्रेजुडाइज एंड पंडितरी शशि थरूर की एक बुक है। नेक्स्ट है बैचलर डैड तुषार कपूर, इसके ऑथर हैं श्रीमद रामायण शशि किरण के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है Tea Bangladesh liberation, tea I don't know, I think ये अननेसेसरी आया है। बांग्लादेश लिबरेशन एट 50 ईयर्स, ये VK Ahluwalia और AN Jha के द्वारा एडिट की गई है। अभी 2021 के कुछ बुक्स और ऑथर्स हैं जिनको आप रिवाइज़ कर सकते हैं एक बार। तो the custodian of trust a banker's memoir, इसके ऑथर हैं Rajneesh Kumar. Writing for my life the very best of Ruskin Bond, Ruskin Bond के द्वारा लिखी गई है। उसके बाद है leopard diaries the rosette in India, Sanjay Gubbi के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट है Sir Syed Ahmad Khan reason religion and nation, इसके ऑथर हैं शैफी किदवई। नेक्स्ट है प्रेगनेंसी बाइबल, करीना कपूर के द्वारा लिखी गई है। How the earth got its beauty, Sudha Murty की बुक है। नेक्स्ट बुक है Sikkim a history of intrigue and alliance, Preet Mohan Singh Malik के द्वारा लिखी गई है। In an ideal world Kunal Basu की बुक है। Actually I met them a memoir, इसके ऑथर हैं गुलजार। नेक्स्ट बुक है the origin story of India's states, इसके ऑथर हैं VS Srinivasan. Economist Gandhi Jerry Rao के द्वारा लिखी गई है। A rude life the memoir, ये वीर सांघवी की बुक है। नेक्स्ट बुक है Veer Savarkar the man who could have prevented partition, Uday Mahurkar और चिरायु पंडित के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट है the stars in my sky those who brightened my film journey, Divya Dutta इसकी ऑथर हैं। हिटलर एंड इंडिया वैभव पुरांडरे की ये बुक है। उसके बाद नेक्स्ट बुक है the dream of a revolution a biography of Jayaprakash Narayan, Vimal Prasad और सुजाता प्रसाद के द्वारा ये बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक है Kamala Harris phenomenal women, Chidanand Rajghat के द्वारा लिखी गई है। The Christmas pig J.K. Rowling की बुक है। उसके बाद है my experiments with silence the diary of an introvert, ये समीर सोनी की बुक है। नेक्स्ट बुक का नाम है lady doctor the untold story of India's first women in medicine. ये जो हमारी आनंदीबाई जोशी थी उनकी लाइफ पर ये बुक लिखी गई है, उनके ऊपर है। इसके ऑथर हैं कविता राव। नेक्स्ट है सच कहूँ तो एन ऑटोबायोग्राफी, नीना गुप्ता के द्वारा ये लिखी गई है। उसके बाद है सावरकर अ कंटेस्टेड लीगेसी, ये जो बुक है 1924 से 66 के टाइम पीरियड को कवर करती है, विक्रम संपत के द्वारा लिखी गई है। The light of Asia the poem that defined the Buddha, Jairam Ramesh की बुक है। The bench, ये बुक जो है मेघन मार्कले के द्वारा लिखी गई है। उसके बाद नेक्स्ट बुक है anomalies in laws and justice, RV Ravindran की बुक है।
Star gazing the players in my life Ravi Shastri के द्वारा लिखी गई है। 1232 kilometre the long journey home Vinod Kapri के द्वारा लिखी गई है। उसके बाद है believe what life and cricket taught me, Suresh Raina और भरत सुंदरसन के द्वारा लिखी गई है। Home in the world memoir, इसके ऑथर हैं अमर्त्य सेन जो कि इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं। 1998 में इन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है। Nehru Tibet and China Avtar Singh Bhasin के द्वारा ये बुक लिखी गई है। India and Asian geopolitics the past present, Shiv Shankar Menon इसके ऑथर हैं। ब्यूटीफुल थिंग्स के ऑथर हैं हंटर बाइडन। नेक्स्ट बुक है ओडिशा इतिहास, ये हरे कृष्णा मेहताब के द्वारा बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक है advantage India the story of Indian tennis, Anindya Dutta के द्वारा बुक लिखी गई है। फिर है अनफिनिश्ड, प्रियंका चोपड़ा इसकी ऑथर हैं। Making of a general a Himalayan echo, ये जो है कौनसम हिमालय सिंह के द्वारा बुक लिखी गई है। नेक्स्ट बुक का नाम है by many a happy accident recollections of a life, Hamid Ansari के द्वारा लिखी गई है। The little book of encouragement Dalai Lama की बुक है। और human rights and terrorism in India इसके ऑथर हैं सुब्रमण्यम स्वामी। Now last में ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, who is the author of the book the legend of Birsa Munda? Options हैं चेतन भगत, शरद यादव, तुहीन सिन्हा या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर आप लोगों को करना है कमेंट बॉक्स में। और बस आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपका रिवीजन अच्छे से हो गया होगा सभी बुक्स और उनके ऑथर्स का। Thank you so much for watching the video. जय हिंद।